नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वागत है हमार सी यूट्यूब चनल पे और मैं हूँ सौरब दोस्तों आज IPL का 24 मैच खेली जाएगी जिसमें Royal Challenges Bangalore vs MI यानिकी मुम्मेडियन्स के बीच मैच खेली जाएगी तो दोस्तों आज मैं फिर से आपको बताऊँगा पूरा detail analytics करके दिखाने वालों दोरों टीम्स के प्लेयर का फ्रम कैसा है मुमेंडियन्स के बले बाजो का फॉर्म कैसा है जो है उनके गेंड बाजो का फॉर्म कैसा है एंड सकेंड रॉयल चैलेंजस बैंगलोर के बले बाजो का फॉर्म कैसा है एंड उनके गेंड बाजो का फॉर्म कैसा है एंड दोस्तो पहले एक मैच हो चुकी इसी सीजन में मु पुरा पीच रिपोट देने वाला हूं और मुझे लगता है कि जो सबसे इंपोर्टन्ट चीज होता है वो पीच रिपोट ही होता है क्योंकि दोस्तो अगर पीच बैटिंग के लिए सपोर्टी होगा तो जिस बालेबाज का फॉर्म नहीं भी चाल रहा तो वो भी जो है 30-35 रन बना सकता है और अगर पीच बॉलिंग के लिए सपोर्टी होगा तो बहुत सारे जो है विकेट्स भी मिल सकते ही तो आपको जो सबसे ज़रूरी चीज जानना होता है वो पीच के बारे में ही जानना होता है कि जो पीच है वो आज कैसे रियक्ट करेग वो बहुत ही जाना बढ़ जाता है जी हाँ तो विडिय को complete watch कीजेगा दोस्तों तो चली इस विडिए को स्टार्ट करते ह SQL तो दोस्तों सबसे पहले हम जी स्पीच पर आजged मैच होने वाला है उस पीच का पूरा हिस्ट्री देखें तो अभी तक टोटल दोस्तों इस पीच के अंदर 105 मैचे खेले जा चुके हैं जिसमें से दोस्तों जो बैटिंग फर्स बार बैटिंग किया हुआ है उसने यहां पर 49 बार मैच जीता हुआ है और सकेंड बैटिंग करने वाले 56 बार यहां पर देखते ही इसका हाइस सकोर स्पीच के अंदर तो 235 रन एक विगेट के नुकसान पर दोस्तों इसमें यहां पर हाइस सकोर बन चुका है जो कि आरसीबी ने ही बनाया था और मुंबाइ इंडियन के खिलाफ ही बनाया था तो यहां पर आप जो हाइस सकोर देख सकते हैं अब बन सकते हैं और दोस्तों यहां पर बहु लूँ तो यहां पर बन सकत है इस स्पीच के लिटेंज को जड़ा ला है तो चलिए हम जानते ही तो सबसे पहले दुस्तों आप देख सकते हैं रिसेंट चार मैचेस प्लेड ऑन दिस वेन्यू इस पीच के अंदर चार मैचेस जो खेले जा चुके हैं उसके बारे में हम जानेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तो राजस्थान रॉयल्स वर्सस एमाई मुंबाई नियंस की बीच मैच हुआ था जिसमें से यहाँ पर जो राजस्थान रॉयल्स है वो दोस्तो 212 रन बनाई थी साथ विकेट के नुकसान पे 20 ओवर में और मुंबाई नियंस 24 रन बना ली थी दोस्तो मतब चेस कर पाई थी बहुत ही इजली इजली तो नहीं बोल सकता बट इसने 212 रन यहाँ पर चेस हो चुका था जो की जो ह यहाँ पर जो मुंबे इंडियंस है वो इस मैच को जीत गई थी और 6 विकेट से जीत गई थी बहुत ही जादा जो है मतलब रन था फिर भी इसने चेस कर लिया था और इस मैच के जो फरस्ट इनिंग में दोस्तो फास बॉलर्स को 5 विकेट मिला था और जो स्पीनर्स को है तो सकेंड इनिंग में फास बॉलर्स को दो विकेट मिला था और जो स्पीनर्स को है वहाँ पे भी आपको दो विकेट देखनी को मिल जाता है आने कि यह जो पीछ है दोस्तो यहाँ पे फास बॉलर्स के लिए भी जो है मतलब सपोर्ट करता है और स्पीनर्स को भी बनाए थे आठ विगेट के नुकसान पे और मुंबई ने जो सो दो सो एक रन ही बना पाई थी यहां पे बीस जो है ऑफस में दो सो एक रन मनाई थी और हार चुकी थी और यहां पे जो पंजाब है वो तेरे रन से मैच जिच चुका था और इसमें दोस्तों अगर हम हिस्ट्री तो यह रहा तीसरा मैच केक्यार वर्सेज एमाई के बीच जहां पे दोस्तों जो केक्यार है वो एक सो पचासी रन बनाई थी च्छे विगेट के नुकसान पे और जो मुंबई ने जो मैंने आपको जैसे की बोला कि इस पीच के अंदर जो मतलब रंस बनते वो और अगर हम दोस्तों इस मैच के अंदर का जो विगेट के बारे में बात करें तो फास्ट इनिंग में तीन विगेट मिला था फास्ट बोलर को और तीन विगेट मिला था स्पीनर को भी और सकेंड इनिंग में दो विगेट मिला था फास्ट बोलर को और तीन विगेट मिला आया था आठ विकेट के नुक्सान पे और जो सियसके 169 रन बना चुकी थी 18 ओभर में ही और दोस्तों यहाँ पे चैनल सुपर किंग्स है वो साथ विकेट से यह जो मैच है वो जित हासिल कर लिया था तो आने कि दोस्तों यहाँ पे हम जो भी मैच देख रहे हैं उसमें जो स करने से ज़्यादा आसान होता है चेस करना तो यह रहां दोस्तों यहाँ पे पूरा जो रिसेंट चार मैचेस का हिस्ट्री और अगर हम यहाँ पे नीचे देखते हैं टोटल विकेट से टेकन बाई लाक्स फोर मैचेस है तो यहाँ पे जो पेसर को दोस्तों आनिके मिला था और सकेंड मैच में दोस्तों जो है सकेंड इनिंग में 8 विकेट मिल चुका है तो यह रहां दोस्तों इस पीच के अंदर का लास्ट चार मैचेस का हिस्ट्री तोस्तों यहाँ पे मैं हेड टो हेड के बार में बात करूंगा और आपको बताऊंगा मुंबाइड ने मैच के बारे में जाने तो सबसे पहले दोस्तों यह जो है रिसेंट का मदब 2023 का ही रिसेंट IPL का है हिस्ट्री जो कि एक बार मैच यहां मतलब जो है मैच हुआ था तो इसमें दोस्तों जो मुंबैंडियन्स है वो 171 रन बनाई थी साल्ट विकेट के नुकसान पे और जो आर कॉली है वह इस जो है पिछ के अंदर दोस्तों इटी टूरंस बनाए थे नीचे फैब डूपली सिस थर्टी से यहां पर सैवेंटी ठीरी रन्स बनाए थे ग्रेन मैक्सवेल ट्वेल्फ रन बनाए थे मुहम्मद सिराज को एक विकेट मिला था यह दीब को एक विकेट मिल करन सर्मा को दो विकेट मिला था और एम यहां पर ब्रैस्वेल को मिला था एक विकेट तो यह रहा आर्च से बी के बाजो एन गेन बाजो का इस पीच के अंदर फ़ॉर्म अगर हम यहां पे मुममा इंडियन्स के जो है प्लेयर्स का फ़ॉर्म देखें तो रोहीद सर्मा यहां पर बनाए थे तिलक वर्माइ इस पिच के अंदर एटी फॉर नाबाद रहे था निकी जो हान यहां पर यहां पर यहां पर तो चलिये हम 2022 and 2021 का भी यहाँ पे जो मुंबाढ़ियोंस एंद RCB के बीच मैच हुआ था उसकी बारे में जानते हैं उसका पूरा हिस्टी यहाँ देख लेते हैं तो यह रहा दोस्तो 22 का मैच जो की मुंबाढ़ियोंस और RCB के बीच हुआ था तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम देखते है मुंबाइन जो रंस बनाए थे वो 151 रंस बनाए थे 6 विकेट के नुकसान पे और यह RCB इस मैच को भी जीच चुकी थी चेस कर ली थी बहुत इजली 152 बना ली 203 विकेट के नुकसान पे ही 18 ओफर और 3 गेंदों के महां की मदद से और दोस्तों अगर आप यहाँ पे हम देखे तो साथ विकेट से जो यह रोयल चैलेंजस बैंगलोर है वो मैच जीच चुकी थी और अगर हम नीचे फॉर्म के बारे में बात करें तो जो है यह रावत यहाँ पे 66 रंण बनाए थे और यह रोयल चैलेंजस बैंगल बनाए थे यहाँ पे सुर्कुमर रादर 68 रंण बनाए थे और नाबाद भी रहे थे और यहाँ पे डेवल्ड यहाँ पे वैरिस को अगर हम देखे दोस्तों तो एक विकेट इन को यहाँ पे मिला हुआ था तो यह राद दोस्तों यहाँ पे जो है सकेंड मैच का मदद 2022 मे जो मैच हुआ था उसका हिस्ट्री दोस्तों गर हम तीसरे मैच की बारे में बात करें दोज़ा रखी स्वाले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें दोस्तों रॉयल चलेंजस बैंगलोर एक सो पैंसर टन बना ली थी छे विकेट के नुकसान पे और जो मुंबा इंडि बना था उसकी बाद मोहमास्य राज को एक विकेट मिला था और हरसल पतेल को चार विकेट मिला था जो कि बहुत है हिऊज यहाँ पे इनको विकेट मिला था अगर हम जो है मुम्बैनियंस के बले बाजों गेंद बाजों की बात करें तो रोहित सर्मा 43 रंस बनाए थे क्व पुर्कमा रादा 208 रन टी वोल्ट को एक विकेट मिला था जस्पृत भूम्रा को तीन विकेट मिला था और राहुल चहर को एक विकेट मिला था तो यह रहाँ दोस्तों 2021 का रोयल चैलेंजस वैंगलोर वर्सेज मुं आई आने की मुंबा इंडियन्स के बीच का मैच और यहाँ पे जो मैच है वो बार-बार हार रही है लगाता रहार रही है तो इससे दोस्तों जब आप टीम बनाएंगी आज वाला टीम तो आपको मतलब यह है अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन सा बल्लिबाज है वो अच्छे से चल सकता है और आपको मैं लाइव यहाँ पे यहाँ पे प्लेइंग 11 है दोनों टीम्स का वो कैसा होने वाला कौन-कौन प्लेइंग 11 में खेलने वाले है दैन उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे टीम बना के भी आपको दिखाएंगे तो सबसे पहले जो है वो विराट कॉली तो रहेंगे ही उसकी बाद फैब डूपले और दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ अधे यहाँ पे चेंड होने वाला है क्योंकि दोस्तों यह जो टीम है वो अच्छा भी कर रही है तो यहाँ कुछ चैंज अभी नहीं होनेवाल है तो यह यहां फिनलेवन और धीम डैविड, अरसद खान, जोफरा आर्चर, प्यूस चावला, आकास मदाल और रागव जहां यहां पर दिसे गोयल तो दोस्तों यह रहे यहां पर जो मुममेंडियंस के प्लिंग 11 जो की मतलब यही रहेंगे 110 परसेंट यहां पर क्योंकि दोस्तों ज्यादा कुछ आपसंस नह करने वाले हैं अब दोस्तों यहां पर हमने दोनों टीम्स का जो है प्लेंग 11 देख लिया अब चलिए लास्ट में दोस्तों हम अपना जो है ड्रीम 11 का टीम बनाते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने किस-किस को यहां पर चूज किया हुआ है और उस हिसाब से आप यहां पर अगर आपको रोहित सर्मा को यहां पर ले सकते हैं तो वो चीज़ आप कर सकते हैं मुझे ऐसा लगता है कि उनका जो भी फॉर्म है वो अच्छा नहीं चल रहा है तो इसलिए मैंने उनको अपने प्लेंग 11 में यहां पर सामिल नहीं किया हुआ है आपको अगर लेना तो आप उनको ले सकते हैं हरसल पडिल के जगा पे तो य मैंने आपको सारा डेटेल बता दिया जो आज मैच होने वाली है और इसके बाद अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो आप बहुत ही बहतरी टीम बना सकते हैं और आपका जीतने का चांस है वो बहुत ही जादा बढ़ जाएगा एक और बहुत ही most important बात आप को बताना चाहता हूं दोस्तों यहां पे जब जो लाइन अप आ जाती है साथ बच के पाच मिनट पे तो मैं अपने टेलिग्राम पे अपने टीम का स्क्रिंसोट वगेरा पोस्ट करता हूं और बहुत सारे ऐसे अपडेट्स आती है टॉस होने के बाद कि कौन पहले बैटि कर सकते हैं और आप हमारे चैनल के अबाउट से जाते हैं तो जरू से जोएं किजिएगा बहुत ही जादा मौलें आपको जो आपडेट्स मिलते हैं तो इस वीडियो है वह बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी और अपने विडियो को ध्यान से देखा होगा और अगर वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो आप 110 परसेंट बहुत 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 बना सकते हैं जो कल मैच हुआ था दोस्तों यहां पर पंजाब एंड कॉलकाता के बीच तो वहां पर मैंने जो टीम बनाया था उसमें भी बहुत अच्छा खासा मुझे पॉइंट्स मिला हुआ था उसका भी स्किन सोट में अपना टेलेग्राम पर पोस्ट किया हुआ है तो आप उसको भी वहां पर जाके देख सकते हीं तो अगर आपको यह वडियो सची में इंफोमेटी लगी हो तो लाइक शेयर करके चैनल को जोड़ों से सब्सक्राइब कर ल लीजेगा तो चलिए दोस्तों आपसे नेक्स में मिलता हूं तब तक लिए जाहिंद वंदे मात्रम